हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा पर्यावरण, जो कि क्लास सेवन्थ Geography का लेक्चर नंबर वन होने वाला है, लेसन वन का। तो हम लोग इसमें बेसिक से स्टार्ट करेंगे क्लास सेवेंथ के बच्चों के लिए, जो कि हम NCERT में एक चीज़ देख, देखा करते हैं कि बच्चों को समझ में आने के लिए उसने एक कहानी को लेकर के प्रस्तुत करता है। तो हम लोग भी उसी कहानी को लेकर के बुक के द्वारा पढ़ाई करेंगे। जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होगा वो आपको बीच में दिया जाएगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं, जिसकी बुक है हमारा पर्यावरण Hindi मीडियम में। आप इसे इंग्लिश मीडियम में भी बुक निकालोगे तो एक ही चीज़ इसमें मिलेगा। तो कोई भी हो, इंग्लिश मीडियम हो या Hindi मीडियम हो, वो दोनों के लिए ही फ़ायदेमंद होगा। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं पर्यावरण, जिसमें लेसन नंबर वन। अब सबसे पहली बात आती है पर्यावरण क्या होता है, तो इसके बारे में हम थोड़ा देखते हैं। जैसे कि अगर कोई व्यक्ति या कोई भी आदमी अगर यहाँ पर है, कोई भी आदमी है, तो इसके चारों तरफ क्या क्या होगा, बहुत सारे चीज़ हो सकते हैं। तो ये सारे वस्तु हों या कुछ कोई भी चीज़ हो, प्राकृतिक हो यानी नेचुरल हो या आर्टिफिशियल हो या जिसको मैन मेड बोलते हैं, वो सब कुछ भी चीज़ हो, सारे को हम लोग बोलेंगे कि वो इन्वायरमेंट का ही पार्ट है, पर्यावरण का ही पार्ट है। कोई भी चीज़ हो, जैसे हमारे चारों तरफ क्या है, जैसे स्कूल में कोई बच्चे पढ़ते हैं तो उसके चारों तरफ उनके सहपाठी होंगे, क्लासमेट होंगे, फिर क्या होगा, टीचर्स होंगे, फिर क्या होगा, टेबल बेंच होंगे, फिर क्या हो सकता है उसमें, तो उसके चारों तरफ में उसके किताब होंगे, कॉपीज होंगे, ठीक है, उस प्रकार से उस बिल्डिंग्स होंगे। नहीं, बहुत सारे चीज़ें जितने भी हैं, पार्क में देखेंगे, फील्ड में तो पेड़ पौधे लगे होंगे, फूल होगा, तो ये सबको हम बोल सकते हैं कि पर्यावरण में ही है। तो पर्यावरण में अब वो सांस ले रहा है तो कहाँ से सांस ले रहा है, तो वायु वायु से ले रहा है, वायुमंडल से ले रहा है, जिसमें जिसको हम लोग एटमॉस्फेयर कहते हैं। तो जब एटमॉस्फेयर से ले रहे हैं तो एटमॉस्फेयर भी पर्यावरण का ही, इन्वायरमेंट का ही पार्ट है। अब वो जल ग्रहण करता है, पानी पीता है, तो पानी पीता है तो पानी आया कहाँ से, वाटर आया कहाँ से, तो वो आता है हाइड्रोस्फेयर उसको बोलते हैं, यानी जलमंडल कहते हैं। उसी प्रकार से अब जब ज़मीन पर यहाँ पे घर बनी हुई है, जहाँ पर स्टे कर रहा है, रुका हुआ है, रह रहा है, तो वो भी किसके पार्ट है, तो भी बोलेंगे पर्यावरण का पार्ट है, जिसको हम लोग लिथोस्फेयर कहते हैं, यानी स्थल मंडल के नाम से जानते हैं। अब जहाँ पे तीनों मंडल मिल जाए, कौन कौन हो जाए, एक बोले लिथोस्फीयर जिसको स्थल मंडल बोला जाता है, ठीक है, और एक हो गया हाइड्रोस्फीयर जिसका वाटर वाला हो गया, और एक एटमॉस्फेयर। जहाँ पे तीनों मिल जाएगा तो उसी को हम लोग बोल देते हैं कि वहाँ पर ही बायोस्फीयर होगा, मतलब आदमी लोग वहीं पे निवास कर सकते हैं। तो बायोस्फीयर यानी चार यहाँ पर हम लोग मंडल देख रहे हैं, स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल और जैव मंडल। तो ये सब आपको यहाँ पर ये सब चारों के चारों पर्यावरण का ही यानी एनवायरनमेंट का ही पार्ट्स है। तो हम लोग चलते हैं अब बच्चों की कहानी सुन करके आगे बढ़ते हैं। गर्मी की छुट्टी में देखा करते हैं कि छुट्टी मिलता है स्कूल में और सारे बच्चे एक दूसरे से बिछड़ जाते हैं। तो जाने के बाद लोग क्या कहते हैं एक दूसरे को कि जा जाते हो तो उसके लिए यादगार के लिए कुछ लेते आना, या तो चलो मेरे घर चलो। इस प्रकार से बहुत सारे लोग जितने भी दोस्त होते हैं कुछ न कुछ याद के लिए मंगवाते हैं या लाते हैं, ठीक है। तो उसी की कहानी पर हम लोग चलते हैं। लंबी छुट्टियों के बाद जब रवि, कोई रवि नाम का बच्चा होगा, स्कूल जा रहा था, छुट्टी हो गई थी, छुट्टी होने के बाद स्कूल खुली, उस वक्त जब स्कूल जा रहा था तब उसने देखा कि उसके स्कूल के निकट के खेल के मैदान में खुदाई हो रही थी, खुदाई हो गई थी। मतलब जहाँ पे स्कूल होगा उसके बगल में कोई फील्ड होगा जहाँ पे उन लोग खेला करते होंगे, वहाँ पे खुदाई हो गई थी, मतलब कि वहाँ पे बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन कर करना था, जिसके कारण से वहाँ पर खुदाई की गई थी। वहीं एक मैदान उनके खेलने के लिए वहाँ पर था, जिस मैदान में खुदाई हुई थी उसी मैदान वही मैदान मात्र एक था जो कि वहाँ पर बच्चे खेल सकते थे। लोगों ने बताया कि वहाँ अनेक फ्लैटों वाली बड़ी इमारतें बनेगी, जिसको हम लोग अपार्टमेंट बोलते हैं। तो बहुत सारे फ्लैटों वाली बहुत बड़ा इमार, इमारत बनेगी, उन उसको पता चला कुछ किन्हीं लोगों के द्वारा। जब रवि को समझ में आया कि मुलायम घास, गेंदे के फूल एवं तितलिया वाला विशाल मैदान वह हमेशा के लिए नष्ट हो चुका है, तो उनकी आँखों में आँसू छलकने लगे। जाहिर सी बात है, जिस चीज़ से ज़्यादा लगाव जिसको होगा अगर वो नष्ट हो जाए तो रियली क्या है कि आँखों से आँसू आने लगता है। तो उसको पता था कि हमारे हमको खेलने के लिए मात्र एक ही प्लेग्राउंड था और वो भी अब फ्लैट बनने के लिए है। तो उसने सोचा कि जो यहाँ पर मुलायम घास था, गेंद के फूल था, ये फिर वहाँ पे जो तितली उड़ता उड़ा करती थी, सब के सब नष्ट हो चुका है कि अब वो सब नहीं रहा। और ये सोच करके उसके आँखों में आँसू आ गए। उसने यह अपने उसने यह बात अपने सहपाठियों यानी क्लासमेट को बताई बताई और उसके बाद अब क्लास खुलेगी। तो सुबह का सभा में प्रधानाचार्य ने बहुत उदासी से कहा, देखो कैसा हमारा पर्यावरण बदल रहा है। यानी अब यहाँ से क्वेश्चन आता है, अब रवि के दिमाग में पहुँचेगा कि आखिर पर्यावरण है क्या। ठीक है, जैसे ही जब ये प्राचार्य थे उन्होंने क्या बोला कि देखो हमारा पर्यावरण किस प्रकार से बदल रहा है। तब यहाँ पर तो कक्षा में पहुंचकर रवि ने अपने शिक्षक से पूछा, सर पर्यावरण क्या है, यानी इन्वायरमेंट है क्या? तब शिक्षक कहते हैं, जो कुछ भी अपने आसपास देखते हो और सब के सब क्या है, पर्यावरण। रवि कहने लगा, इसका अर्थ है क्या है अर्थ? स्कूल भवन भी है पर्यावरण, मेज भी है, कक्षा में रखी कुर्सियाँ भी हैं, यहाँ तक कि खुला मैदान, सड़क, कूड़ा करकट, मेरे दोस्त, ये सभी पर्यावरण के अंग हैं। तो शिक्षक है, हाँ बिल्कुल, अभी हमने बताया भी था कि जितने भी चीज़ आप हमारे चारों तरफ नज़र आ रहे हैं सब के सब पर्यावरण ही है। शिक्षक ने कहा, लेकिन जरा रुको, कुछ वस्तुओं का निर्माण प्रकृति ने भी किया है। जैसे जितना भी तुमने कहा वो लगभग सब के सब मानव निर्मित था। जैसे स्कूल कौन बनाया, मानव बनाया, मेज, कुर्सी, यहाँ तक कि खुला मैदान, ठीक है, मैदान में जो पार्क बनाते हैं, सड़क, कूड़ा करकट जो हम लोग फेंक देते हैं, ये सब मानव निर्मित था। तो उसी में कहते हैं कि ज़रूरत इतना ही नहीं, तुम और भी चीज़ रुको, और भी चीज़ सोचो। क्या सोचना है कि प्रकृति के द्वारा भी हमारे आसपास में पर्यावरण में हैं। जैसे क्या है, पर्वत हो गया, फिर कौन हो जाएगा, नदियाँ हो जाएगी, पेड़ हो जाएँगे, प्राणी होंगे। जबकि अन्य का निर्माण मानव ने किया कि किस चीज़ को मानव ने किया, सड़क को किया, किताब को किया, कपड़े को किया, ये सबको मानव ने किया, लेकिन वो सबको भी किसने किया था, प्रकृति ने। तो यहाँ पर प्रकृति के द्वारा बनाया हुआ या मानव के द्वारा बनाया हुआ अगर हम सबको एक साथ में लेते हैं तब हमारा वो सब पर्यावरण कहलाएगा। अब इसमें एक्टिविटी भी करके आप लोग को लानी होगी, जिसमें क्या है कि कुछ दोस्त, जैसे आप लोग सहपाठी जितने भी क्लास में होते हैं, सारे लोग क्या करें कि अब दो दो छात्र को एक कार्य देते हैं। क्या देते हैं कि अपने निकटवर्ती सहपाठी के साथ मिलकर प्रकृति एवं मानव निर्मित वस्तुओं की सूची बनाएँ। आप लोग के ये होमवर्क में है कि आप दो सूची बना के लाना है, मतलब यहाँ पर डिफरेंस लाना है, या तो कह सकते हो दोनों का क्या क्या, कि यहाँ पर देखेंगे कि पर्यावरण में हमारा इन्वायरमेंट में मैन मेड कौन कौन हो सकता है, फिर हम लोग देखेंगे कि नेचुरली के द्वारा क्या दिया हुआ है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोग को बना के लाना है होमवर्क में, तो ये आपको चेक किया जाएगा। ठीक है, अब देखिए आगे चलिए, इसमें कुछ है उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि पर्यावरण फ़ायदा क्या है पर्यावरण से। कहता हमारे जीवन का मूल आधार है है ना, हमारे जीवन का मूल्य आधार है। यह हमें सांस लेने के लिए हवा, पीने के लिए जल, खाने के लिए भोजन एवं रहने के लिए भूमि प्रदान करता है है ना। <coughs> जैसे बताया कि कुछ चार तीन चीज़ अगर है जहाँ पर, उस जगह पे जीवित जीवन संभव है। कहाँ कहाँ? जहाँ पे सांस लेने के लिए हवा हो जाएगा, पीने के लिए जल हो जाएगा और खाने के लिए भोजन एवं रहने के लिए भूमि प्रदान कर, करता हो, यानी स्थल मंडल हो गया, यहाँ पर जल मंडल, यहाँ पे वायुमंडल, तीनों रहेगा। मानव इस प्रकृति, एक मिनट, मानव इस प्रकृति पर्यावरण में कैसे परिवर्तन करता है? प्राकृतिक पर्यावरण है, आखिर परिवर्तित परिवर्तन होता कैसे, मानव कैसे कर पाता है? तो देखिए हम लोग कैसे करते हैं कि देखे होंगे कि ये जो वायु में इतना ज़्यादा पॉल्यूट पॉल्यूशन हो गया कैसे, तो इतना कार जो है इतना धुआं प्रदूषित निकालता है, जैसे कि हम या तो फिर कह सकते हो जो गाँव में खाना पकता है चूल्हा पे, वो उससे निकल निकला हुआ पॉल्यूशन, स्मोक्स, ये सब पूरा के पूरा वायुमंडल को प्रदूषित कर देता है। फिर हम लोग क्या करते हैं कि इंडस्ट्री जहाँ चलता है वहाँ से जल प्रदूषित हो प्रदूषण होता है, वहाँ से केमिकल वाला जो पानी होता है उसे हम लोग नदी में ही में ही प्रवाह कर देते हैं, जिसके कारण से जलमंडल भी प्रदूषित हो गया। इस प्रकार से हम देखे हैं कि प्राकृतिक पर्यावरण था पहले बहुत अच्छा क्लीन था, लेकिन अब क्या हो गया कि वो ज़्यादा पॉल्यूट कर दिए, नहीं हम उसमें चेंज ला ला दिए। वो चेंज लाए हैं वो अच्छा तरह का चेंज नहीं है, वो हमारे लिए हार्मफुल पहुंचाएगा। जैसे कह रहा कार का धुआँ वायु को प्रदूषित करता है, पानी को पात्र में एकत्रित किया जाता है, भोजन के बर्तनों में परोसा जाता है और भूमि के पर कारखानों का निर्माण होता है। ये सब की वजह से पूरा पूरा हम क्या करते हैं, चेंज कर देते हैं प्रकृति के पर्यावरण को। मानव कार, मिल, कारखानों एवं बर्तनों का निर्माण करता है। इस प्रकार से मानव प्रकृति पर्यावरण में परिवर्तन करता है। यानी जो जो प्रकृति के द्वारा नहीं दिया हुआ था उसको हम लोग अपने आप बना लेते हैं, तो वो सब कह सकते हैं कि वो सब पर प्राकृतिक पर्यावरण को हमने चेंज कर दिया। जैसे यहाँ पर हो रहा है कि रवि, परमजीत, जेसी, मुस्तफ़ा आदि आशा सभी यह सूची बनाने के लिए उत्सुक थे। इकबाल ने पूछा, हमारा पर्यावरण क्यों बदल रहा है? यहाँ से क्वेश्चन है। शिक्षक ने उत्तर दिया, ऐसे हमारे ज़रूरत के कारण होता है। जैसे अब सोचना है कि आखिर क्या वजह हुई होगी कि वो उस फील्ड को खुदाई करके वहाँ पे बिल्डिंग बना रहा है, वजह क्या थी? तो बिल्डिंग बनाने का मात्र वजह यही होगी कि वहाँ पर रहने के लिए अच्छा घर नहीं होगा, जगह जगह नहीं होगा, तो उस जगह को ही वहाँ पर ऑक्यूपाई कर लिया गया और अच्छे बिल्डिंग बनाई गई और उस बिल्डिंग में सारे तरह के जितनी भी सुविधाएँ होगी सारी सुविधाएँ देने का प्रयास किया गया। यानी जितने जितने प्रकार से उसकी सहूलियत हो, यानी उसकी ज़रूरत बढ़े, उस तरह से मानव ने पूरा पर्यावरण को चेंज कर लेता है। ठीक है, तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि प्रकृति का जो था उसका, उस पर्यावरण को मानव ने अपने तरह से चेंज कर लेता है। ये जो परिवर्तन है वो दिन पर दिन बढ़ते जा रही है। जैसे क्या है, रोड बनना है तो रोड किनारे जो पेड़ पौधे होते हैं उसके लोग काट देते हैं, तो ये क्या होगा, एक तरह से पर्यावरण में भी चेंज हो रहा है। अब ये जो चेंज हो रहा है ये अच्छा नहीं है, ये हमारे लिए हानिकारक है, ठीक है, हार्मफुल है। अब यहाँ पर इसीलिए हम प्राकृतिक वातावरण में परिवर्तन करते हैं। क्यों करते हैं? हम अपनी ज़रूरत के हिसाब से प्राकृतिक जो वातावरण था उसमें हम लोग परिवर्तन कर देते हैं और कभी-कभी उसे नष्ट भी कर देते हैं। अभी बताएँ कि रोड बनाना होता है, कंस्ट्रक्शन करनी होती है, तो हमने क्या करेंगे, पेड़ पौधे काटेंगे। जैसे फिर रेल रेलवे कंस्ट्रक्शन करनी है उसमें भी पेड़ पौधे काटेंगे। अभी आपने सोचा, देखा था फील्ड में कि गेंदे के फूल थे, नाम लिया जा रहा था। अब जब वो बिल्डिंग बनाया होगा तो क्या गेंदे के फूल को छोड़ेगा? वो भी ख़त्म कर देगा, डिस्ट्रॉय कर दिया होगा। यानी हम यही कहा कहा जा रहा है कि जब प्राकृतिक वातावरण को हम लोग तो यूज़ कर ही रहे थे, साथ साथ उसको नष्ट भी करते हुए जा रहे हैं। कब? जब पर्यावरण को हम लोग परिवर्तन कर रहे हैं तब। अब अब इसमें देखते हैं कुछ है इम्पोर्टेंट चीज़। चलिए अब नेक्स्ट चलेंगे, नेक्स्ट में, नेक्स्ट क्लास।